दोस्तों, हर परिवार का सपना होता है कि वो अपना खुद का घर खरीदे या बनाए, लेकिन आज की बढ़ती महंगाई के दौर में नगद रूप से घर खरीदना या बनाना बहुत ही मुश्किल है और इस मुश्किल को आसान बनाता है होम लोन। आज बहुत सी बैंक और हाउसिंग फाइनेंस कंपनियां होम लोन उपलब्ध कराती है, लेकिन फिर भी बहुत से लोग होम लोन लेने में दिक्कतों का सामना करते रहते हैं। तो यदि आप भी उन्हीं लोगों में से एक है जो होम लोन तो लेना चाहते हैं लेकिन इसकी जटिल प्रोसेस को ना समझने के चलते होम लोन लेने में परेशान हो रहे हैं, तो आज की यह वीडियो आप पूरी देखिए। आज की इस वीडियो में हम होम लोन की संपूर्ण जानकारी पर बात करने वाले हैं। और दोस्तों, मेरा दावा है कि अगर आपने यह वीडियो बिना स्किप किए पूरा देखा और समझा तो आपको होम लोन लेने में बिल्कुल भी समस्या नहीं आएगी। तो बिना देर की आज की वीडियो शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मंगलेश, आप हैं हमारे चैनल पर नो बकवास ओनली फाइनेंस। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, होम लोन की प्रोसेस और बारीकियों को समझने से पहले आपको समझना होगा कि आखिर ये होम लोन है क्या। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें कि घर या मकान से जुड़ी जरूरतों को पूरा करने के लिए लिया जाने वाला लोन है होम लोन। लेकिन ये घर या मकान से जुड़ी जरूरतें क्या है, क्योंकि बहुत से लोग जब होम लोन के लिए आवेदन करने जाते हैं तो होम लोन लेने के गलत कारण लिख देने के चलते उनका लोन बैंक या हाउसिंग फाइनेंस कंपनियां रिजेक्ट कर देती है। तो आपको बहुत ही गंभीरता से समझना होगा कि आखिर होम लोन किन किन कामों या जरूरतों के लिए लिया जा सकता है। तो दोस्तों, होम लोन क्यों लिया जाता है इसकी बात करें तो आपको क्लियर कर दे कि होम लोन लेने की कुछ कैटेगरी होती है। इसमें सबसे पहले आता है मकान खरीदी के लिए लोन, यानी आप जब भी नया घर खरीदते हैं और उसे खरीदने के लिए लोन लेते हैं तो उसे होम परचेस लोन कहा जाता है। इसके अलावा आप होम लोन के अंतर्गत मकान बनाने, मकान के विस्तार और सुधार के लिए भी होम लोन के अंतर्गत लोन ले सकते हैं। इसी के साथ कई बैंक या हाउसिंग फाइनेंस कंपनियां आपको प्लॉट खरीदने के लिए भी लोन उपलब्ध कराती है। कई लोग मकान बंधक रखकर किसी दूसरे काम के लिए लोन लेने को भी होम लोन ही मानते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। इस तरह का लोन लोन अगेंस्ट प्रॉपर्टी या मॉर्गेज लोन कहलाता है और इस तरह के लोन का ब्याज भी होम लोन से कई गुना ज्यादा होता है। तो दोस्तों, होम लोन की बेसिक जानकारी के बाद अब बात करते हैं इसके सबसे जरूरी पक्ष की, जो है इसमें लगने वाले दस्तावेज। दोस्तों, आपको जानकारी होगी कि बैंक द्वारा ज्यादातर होम लोन के आवेदन दस्तावेजों के पूरे नहीं होने के कारण रिजेक्ट किए जाते हैं। तो आपको होम लोन के लिए जरूरी दस्तावेजों की जानकारी होना चाहिए ताकि आपका लोन रिजेक्ट ना हो। तो दोस्तों, यूं तो हर बैंक और housing finance company home loan के लिए उनकी पॉलिसी के हिसाब से डॉक्यूमेंट की मांग कर सकती है। यहां तक कि ये दस्तावेज आपके शहर, राज्य और आपकी इनकम और प्रोफाइल के हिसाब से भी अलग-अलग हो सकते हैं। लेकिन आज हम आपको होम लोन लेने के लिए लगने वाले कुछ बेसिक दस्तावेजों की जानकारी देने की कोशिश करते हैं। और इन दस्तावेजों में सबसे महत्वपूर्ण और जरूरी दस्तावेज होते हैं आपके केवाईसी डॉक्यूमेंट। इन डॉक्यूमेंट में लोन आवेदक और सह आवेदक के आईडी प्रूफ जैसे आधार कार्ड, पैन कार्ड या ड्राइविंग लाइसेंस की जरूरत होती है। वहीं एड्रेस प्रूफ के रूप में बिजली का बिल, टेलीफोन का बिल या रेंट एग्रीमेंट आपको होम लोन के आवेदन के साथ देना होता है। दोस्तों, होम लोन के दूसरे जरूरी दस्तावेजों में आते हैं आपके इनकम से जुड़े दस्तावेज, जैसे जॉब करने वालों के लिए उनकी सैलरी स्लिप और फॉर्म नंबर 16 के साथ ही साथ सैलरी अकाउंट इन दस्तावेजों में शामिल होता है। वहीं बिजनेस से जुड़े लोगों के लिए business licence, income tax return, balance sheet और बिजनेस से जुड़ा करंट बैंक अकाउंट भी जरूरी होता है। हालांकि आपको यहां एक बात ध्यान रखना जरूरी है कि कुछ बैंक या हाउसिंग फाइनेंस कंपनियां बिना किसी इनकम डॉक्यूमेंट के या कम इनकम डॉक्यूमेंट के भी लोन दे सकती है। तो यदि आपके पास इनकम के कोई डॉक्यूमेंट नहीं है या कम है तो भी आप होम लोन ले सकते हैं। और आपको यदि यह जानना है कि आप बिना इनकम डॉक्यूमेंट के कैसे होम लोन ले सकते हैं तो आपको आप ये दोनों वीडियो देख सकते हैं और इन दोनों वीडियो की लिंक हमने इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। दोस्तों, केवाईसी और इनकम डॉक्यूमेंट के बाद सबसे जरूरी और मुख्य दस्तावेज होते हैं संपत्ति से जुड़े दस्तावेज। इन दस्तावेजों के बगैर या कमी के चलते आपको कभी भी होम लोन मिल पाना संभव नहीं है। और इन दस्तावेजों में आपकी संपत्ति की रजिस्ट्री, नक्शा नामांतरण के साथ ही साथ लिंक रजिस्ट्री या लीज डीड या सेल डीड जरूरी होते हैं। इसके साथ ही नगर निगम या अन्य सरकारी विभागों की एनओसी इन दस्तावेजों में शामिल होती है। दोस्तों, वैसे प्रॉपर्टी के यह बेसिक डॉक्यूमेंट होते हैं, लेकिन आपको ध्यान रखना होगा कि आपकी संपत्ति के टाइटल और उसके प्रकार के हिसाब से आपके संपत्ति के दस्तावेज भी अलग-अलग हो सकते हैं। इसके अलावा ये संपत्ति के दस्तावेज आपके शहर और राज्य के हिसाब से भी अलग-अलग हो सकते हैं। तो यहाँ हमारा सजेशन है कि जब भी आप होम लोन लेने का सोचे तो जिस भी बैंक या हाउसिंग फाइनेंस कंपनी में आप होम लोन के लिए आवेदन कर रहे हैं, उनके स्थानीय अधिकारी या अपने वकील को आपके संपत्ति से जुड़े दस्तावेज पहले ही बता दे, ताकि आपको होम लोन आवेदन करने के पहले ही आपके संपत्ति से जुड़े दस्तावेजों की कमी पेशी के बारे में पता चल सके। दोस्तों, दस्तावेजों को समझ लेने के बाद अब बात करते हैं होम लोन में लगने वाले ब्याज के बारे में। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आज हर बैंक या हाउसिंग फाइनेंस कंपनी का ब्याज भी अलग-अलग होता है, लेकिन हम आपको यहाँ होम लोन का अनुमानित ब्याज बताने की कोशिश करते हैं। तो यदि आप किसी सरकारी बैंक से होम लोन लेने जाते हैं तो आपकी योग्यता के हिसाब से आपको छह दशमलव पाँच शून्य से लगाकर सात या आठ परसेंट तक का ब्याज चुकाना पड़ सकता है। वहीं यदि आप किसी प्राइवेट बैंक या हाउसिंग फाइनेंस कंपनी से होम लोन लेने का सोचते हैं तो आपको लगभग सात परसेंट से लगाकर सोलह सत्रह परसेंट तक भी होम लोन पर ब्याज चुकाना पड़ सकता है। हालांकि यह ब्याज आपकी प्रोफाइल, सिबिल स्कोर और संपत्ति पर भी निर्भर करता है। इसका मतलब है कि यदि आपकी प्रोफाइल, सिबिल स्कोर और संपत्ति का मूल्य ठीक ठाक या अच्छा है तो आप कम ब्याज पर भी आसानी से होम लोन ले सकते हैं। इसी के साथ यह ब्याज आरबीआई की गाइडलाइन और बैंक या फाइनेंस कंपनियों की पॉलिसी के अनुरूप समय समय पर कम या ज्यादा होता रहता है। तो हमारा अनुरोध है कि यदि आप यह जानकारी वीडियो पब्लिश होने के कई दिनों या समय बाद देख रहे हैं तो होम लोन आवेदन करने के पहले स्थानीय बैंक या हाउसिंग फाइनेंस कंपनी से ब्याज के संबंध में जानकारी आपको ले लेना चाहिए। और यदि आपको ब्याज के संबंध में कोई अपडेट चाहिए तो आप वीडियो के नीचे कमेंट्स भी कर सकते हैं।
दोस्तों, होम लोन लेने में केवल ब्याज ही नहीं लगता, बल्कि कुछ भारी भरकम चार्जेस भी देने होते हैं। साथ ही होम लोन लेने में कुछ पेनल्टी और चार्जेस भी आपको बैंक को चुकाने पड़ते हैं। तो आइए इन खर्चों के बारे में थोड़ी जानकारी लेते हैं। तो दोस्तों, होम लोन लेने के पहले आपको सबसे बड़ा खर्चा करना होता है प्रोसेसिंग फीस यानी प्रक्रिया शुल्क पर, और ये फीस हर बैंक या हाउसिंग फाइनेंस कंपनी में अलग-अलग होती है। हालांकि अमूमन यह फीस आपके द्वारा लिए जा रहे लोन की राशि का एक से दो परसेंट तक हो सकती है। इसके अलावा होम लोन लेते समय आपको स्टाम्प ड्यूटी, इंश्योरेंस, तकनीकी और कानूनी शुल्क के साथ-साथ बंधक शुल्क भी देना होता है, जिसका खर्चा भी आप ही की जिम्मेदारी होती है। इन सभी खर्चों को होम लोन प्रोसेसिंग चार्जेस के रूप में देखा जाता है और बैंक या हाउसिंग फाइनेंस कंपनियां इस तरह का खर्च आपसे होम लोन मिलने के पूर्व ही कराती है। हालांकि कुछ बैंक या हाउसिंग फाइनेंस कंपनियां इस खर्च को आपकी लोन राशि में से भी काट सकती है। होम लोन मिलने के बाद बैंक या हाउसिंग फाइनेंस कंपनियां आपसे कुछ हिडन चार्जेस वसूलती है, जैसे cheque bouncing charges, document charges और लेट फीस। इन सभी चार्जेस की जानकारी भी आपको होम लोन लेने के पूर्व ही बैंक या हाउसिंग फाइनेंस कंपनी से लेना जरूरी है। दोस्तों, चूंकि हमने इस वीडियो की शुरुआत में वादा किया था कि हम होम लोन की संपूर्ण जानकारी देंगे ताकि आप आसानी से होम लोन ले सके, तो आगे अभी तीन पॉइंट और बचे हैं जिसकी जानकारी लेना आपके लिए जरूरी है। इन पॉइंट में होम लोन की अवधि, होम लोन के लिए कैसे आवेदन करें और आवेदन करते समय कौन-कौन सी सावधानियां रखें ताकि आपका लोन रिजेक्ट न हो, इसकी बात हम करने वाले हैं। तो इन तीनों पॉइंट में से सबसे पहले पॉइंट की बात करते हैं होम लोन की अवधि के बारे में। तो दोस्तों, वैसे तो होम लोन की अवधि का निर्धारण आपकी उम्र, नौकरी और बैंक के अपने नियम पर होता है, लेकिन ज्यादातर बैंक या हाउसिंग फाइनेंस कंपनियां आपको अधिकतम 20 सालों तक के लिए लोन दे सकती है। दोस्तों, होम लोन की अवधि का निर्धारण आपको बहुत ही सोच समझकर करना चाहिए, क्योंकि लंबी अवधि के फायदे और नुकसान दोनों हैं। लंबी अवधि के फायदे की बात की जाए तो आपकी होम लोन की छोटी किश्त इसका सबसे बड़ा फायदा है, जिससे आपको होम लोन आसानी से चुकाने की सहूलियत मिलती है। लेकिन लंबी अवधि के होम लोन पर आपको ज्यादा ब्याज चुकाना पड़ सकता है और यही इसका नुकसान भी है। दोस्तों, अवधि के बाद अब बात करते हैं कि यदि आप होम लोन लेना चाहते हैं तो आप कैसे और कहां होम लोन के लिए आवेदन कर सकते हैं। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आज होम लोन लेना बहुत ही आसान है, क्योंकि हर बैंक और हाउसिंग फाइनेंस कंपनियों की शाखाएं आज हर शहर और गांव में भी मौजूद है। आप आपकी योग्यता और वीडियो में बताए गए दस्तावेजों के साथ किसी भी बैंक या हाउसिंग फाइनेंस कंपनी में आ, कंपनी का चुनाव कर सकते हैं और उनकी शाखा में जाकर सीधे होम लोन के लिए आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों, बैंक या हाउसिंग फाइनेंस कंपनी का चुनाव करने के लिए आप इंटरनेट का भी यूज कर सकते हैं और यदि आपको ऐसी बैंक या हाउसिंग फाइनेंस कंपनी के चुनाव करने में समस्या है जो आपको आसानी से होम लोन दे सके, तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पे जाकर ऑनलाइन होम लोन आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों, होम लोन की संपूर्ण जानकारी के बाद अब बात करते हैं कि यदि आप होम लोन लेने का सोच रहे हैं तो होम लोन के आवेदन के समय या उसके पहले आपको किन-किन बातों की सावधानियां रखना जरूरी है।
इन सावधानियों में सबसे पहली है अपनी प्रोफाइल और सिबिल स्कोर का ध्यान रखें। हाँ दोस्तों, बैंक या हाउसिंग फाइनेंस कंपनियां आपके सिबिल स्कोर और प्रोफाइल के आधार पर होम लोन स्वीकृत करती है और यदि आपकी प्रोफाइल और सिबिल स्कोर ठीक नहीं है तो हो सकता है आपके लोन आवेदन को रिजेक्ट कर दिया जाए। दूसरी जरूरी बात कि इस वीडियो में मैंने आपको ब्याज और चार्जेस की जानकारी दी है, तो यह पूरी तरह से बैंक और आपकी प्रोफाइल और संपत्ति के मूल्यांकन पर निर्भर करता है। इसकी जानकारी भी आपको पहले ही लेना जरूरी है। तीसरी और सबसे जरूरी बात कि कोशिश करें कि होम लोन का आवेदन आप सीधे बैंक या हाउसिंग फाइनेंस कंपनी या डिजिटल माध्यम से करें, ना कि किसी बिचौलिए या डीएसए के माध्यम से। ऐसा करने से आपका होम लोन तेजी से स्वीकृत होगा और आपको किसी प्रकार का कोई अतिरिक्त कमीशन भी नहीं देना पड़ेगा। इसके अलावा यदि आप होम लोन लेने के लिए किसी डीएसए या एजेंट, लोन एजेंट की मदद ले भी रहे हैं तो किसी प्रकार की फीस लोन ले होने से पहले उसे न दे। ऐसा करने से आप किसी भी आर्थिक धोखाधड़ी से बच सकते हैं। इसके अलावा आप होम लोन के लिए वीडियो में दी गई लिंक के माध्यम से भी आवेदन कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थी होम लोन से जुड़ी संपूर्ण जानकारी। दोस्तों अगर आप हमारे रेगुलर दर्शक हैं तो आपको पहले से पता होगा कि मैं पिछले 10 सालों से लोन और फाइनेंस फील्ड से जुड़ा हुआ हूं और आपको यह भी पता होगा कि मैंने 10 सालों तक होम लोन से जुड़ी अलग-अलग कंपनियों में काम किया है और कर रहा हूं। और इसी अनुभव के आधार पर आज मैं देश के हर जरूरतमंद लोगों तक ऐसी ही आसान जानकारियां पहुंचाना चाहता हूं। तो अगर आप मेरी और उन जरूरतमंदों की मदद करना चाहते हैं तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। साथ ही वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक जरूर करें। इसके अलावा आपका कोई सवाल है तो आप कमेंट्स कर सकते हैं, हम आपके हर सवाल के जवाब देने की कोशिश करेंगे। दोस्तों वीडियो पूरा देखने के लिए, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट करने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। अगली बार ऐसी ही किसी नई जानकारी के साथ फिर से मुलाकात होगी। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।